Hello everyone welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में जो है हम लोग डिज़ाइन करने वाले हैं एक Pakistani style kurti जो कि एकदम से ढीली ढाली सी होती है ना और जिसपे lace work होता है, वो हम जो है आज डिज़ाइन करेंगे। तो ये जो फैब्रिक है मेरे पास, ये मेरे पास करीबन जो है तीन मीटर फैब्रिक पड़ा हुआ था। काफ़ी दिन से मैंने इसको ले रखा था, लेकिन मेरे को याद ही नहीं था। आज मैं अपने सारे फैब्रिक देख रही थी तो मुझे ये वाला मिला तो मैंने सोचा चलो इसको ही आज डिज़ाइन करते हैं। तो ये जो हमारा शीशा पॉलिश वाला फैब्रिक होता है ना, वो फैब्रिक है, प्रिंट बहुत खूबसूरत होता है। और ये कपड़े की खासियत क्या होती है, शाइन बहुत अच्छा करता है और इसमें ना आप लोगों को कोई भी जो है अस्तर वगैरह की नीड नहीं होती, काफ़ी अच्छा थिक होता है मतलब। और जो मैं इस पे लेस यूज़ करूँगी वो है ये हमारी ऑर्गेन्जा वाली लेस। ये देखिए इस तरह की लेस है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है और बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है। तो व्हाइट कलर से जो है मैं बहुत ज़्यादा पक गई थी, इसलिए मैंने जो है ऑफ़ व्हाइट चूज़ किया है आपकी बार। तो इस तरह की जो है हमारी लेस है। तो चलिए फिर हम लोगों को जो है इसको बनाना शुरू करते हैं। I hope कि आप लोगों को जो है बहुत अच्छी लगेगी वीडियो और आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी और पसंद भी आएगी। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हो, शेयर नहीं करते हो, देख तो लेते हो। आप लोग के एक लाइक से ना हमें बहुत ज़्यादा जो है मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने के लिए। तो मेक श्योर कि आप लोग लाइक ज़रूर किया कीजिए, ठीक है जी। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं।
तो जी, सबसे पहले आपने ना अपने फैब्रिक को अच्छे से आयरन कर लेना है ताकि कोई भी सिलवटे वगैरह उसमें ना रहे। और ये जो फैब्रिक है, इसमें ना मैं फ्रंट और बैक जो है वो एक साथ कट करूँगी तो इसलिए देखिए उल्टी तरफ़ से हमने इसको सबसे पहले ऐसे डबल फोल्ड करना है। और फिर इसी को जो है हम फोर्थ फोल्ड कर देंगे क्योंकि हम फ्रंट और बैक जो है हमारे सूट का एक साथ कट कर रहे हैं, ठीक है जी। तो देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे फोर्थ फोल्ड कर देंगे।
तो जी देख सकते हैं आप लोग, मैंने अपने फैब्रिक को जो है इस तरह से ऐसे फोर्थ फोल्ड में बिछा दिया है क्योंकि मैं फ्रंट और बैक एक साथ कट कर रही हूँ। तो देखिए ये वन टू और दो लेयर हमारी ये हो गई, तो मैंने इसको फोर्थ फोल्ड में बिछा दिया है। अब हमने जो इसको ये ऐसे फोल्ड करना है, ये किसके अकॉर्डिंग करना है, आपका जितना भी बॉटम होगा ना सूट का, जो हमारा दामन होता है बॉटम, वो आपका टू से डिवाइड करने पर जितना भी आएगा ना उससे आपने दो ढाई इंच एक्स्ट्रा रखना है। जैसे कि मेरा जो बॉटम है वो आया है साढ़े दस, तो देखिए मैंने इसको जो है करीबन तेरह इंच रखा है, तो मैंने इसको ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है, ठीक है। तो आपने इसी के अकॉर्डिंग जो आप अपने बॉटम के अकॉर्डिंग जितना भी आपका बॉटम आए उससे आपने दो ढाई इंच एक्स्ट्रा रखकर ही जो है अपने फैब्रिक को इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है। अगर आप पूरा फोल्ड कर देंगे तो आपका फैब्रिक जो है खराब हो जाएगा। तो जो उधर का फैब्रिक आपका बचेगा आप उससे स्लीव्स बना सकते हैं या किसी बच्चे की फ्रॉक्स वगैरह बना सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो देखिए मैंने इस तरह से ऐसे इसको फोर्थ फोल्ड कर दिया है। अब चलिए हम इसके सारे मेजरमेंट देख लेते हैं और फिर उसके अकॉर्डिंग हम निशान लगाएँगे।
तो जी सबसे पहले जो है हम kurti की लेंथ का निशान लगाएँगे, लंबाई का। तो जो हमारी लंबाई है वो मुझे तैयार चाहिए 40 इंच, लेकिन मैं यहाँ पर साढ़े बयालीस पर निशान लगा रही हूँ क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर कंधी की सिलाई में जाएगा और दो इंच हमारा नीचे से बॉटम फोल्ड हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से साढ़े बयालीस पर मैं ऐसे निशान लगा दूंगी।
ये देखिए इस तरह से 42.5 इंच पर। अब दूसरी साइड से भी जो है मैं इसी तरह से निशान लगा दूँगी। दोनों साइड से निशान लगाने से क्या होता है, आपका निशान कभी भी टेढ़ा नहीं होता है। तो देखिए हमने इस तरह से ऐसे निशान लगा दिया है। अब इन दोनों निशानों को जो है हम आपस में इस तरह से ऐसे मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो जी ये हमारी लंबाई का निशान हो गया है। अब नीचे से जो है दो इंच पर मैं इस तरह से ऐसे निशान लगाऊँगी। ये नीचे से जो हमारा बॉटम फोल्ड होता है ना, उसका निशान हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से जो है मैंने ये निशान लगा दिया है। ये हमारा नीचे से बॉटम फोल्डिंग का निशान हो गया। अब जो है हम अपना सबसे पहले जो है शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो जितना भी हमारा शोल्डर होता है उसको हम टू से डिवाइड करते हैं हमेशा। तो मेरा जो शोल्डर है यहाँ पर वो है फोर्टीन इंच, चौदह इंच। तो चौदह को अगर हम दो से डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा सात इंच। तो देखिए सेवन इंच पर जो है हमने इस तरह से ऐसे एक बॉक्स बना लेना है चारों तरफ से। ये देखिए इस तरह से जो है हम चारों तरफ से सात सात इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे। एक जो है स्क्वायर शेप इसको दे देंगे। और अब इन निशानों को जो है हमने स्केल की हेल्प से ऐसे मिला देना है आपस में। ये देखिए इस तरह से और इस तरह से भी। और इस वाली लाइन को हम पूरा खींच देंगे क्योंकि यही बाद में हमारी चेस्ट लाइन होगी। तो देखिए इसको मैं डार्क कर देती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। तो जी ये हो गया हमारे शोल्डर का निशान। अब जो है हम शोल्डर टू वेस्ट लाइन का निशान लगाएंगे। तो वो मैं 14 इंच पर लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से, और इस साइड से भी साढ़े तेरह इंच हमारा रह जाएगा, हाफ इंच हमारा ऊपर कंधी में चला जाएगा। आप तेरह पर भी इसका निशान लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़े हैवी हैं तो आप जो है साढ़े तेरह पर लगाइएगा। तो देखिए ये हमारा शोल्डर टू वेस्ट लाइन हमारा जो है निशान लग गया है। अब हम शोल्डर टू हिप लगाएंगे। तो जो हमारा, जो हमारे चाक ओपन होते हैं ना, जो हमारी स्लिट ओपन होती है, वो हमने कहाँ ओपन करनी है, तो वो मेरे को इक्कीस पर इंच कर, इक्कीस इंच पर जो है ओपन करनी है। लेकिन मैं साढ़े इक्कीस पर निशान लगा रही हूँ क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर कंधी की सिलाई में चला जाएगा, तो वो हमारा इक्कीस इंच रह जाएगा। तो देखिए दोनों तरफ से जो है हमने ट्वेंटी वन पर इस तरह से ऐसे निशान लगाना है और अगेन इन दोनों निशानों को भी जो है हम आपस में मिला देंगे। तो जी ये हो जाएगी हमारी हिप लाइन। तो आप लोग देख सकते हैं हमारे सारे निशान लग गए हैं, chest line, waist line, hip line और नीचे ये जो है हमारा बॉटम। अब जो है हम गोलाई के निशान लगाएंगे सारे। तो जो हमारी चेस्ट होती है उसको हम चार से डिवाइड करते हैं। तो जो मेरी चेस्ट है यहाँ पर वो है करीबन 40 इंच। तो 40 को अगर हम चार से डिवाइड करेंगे तो आएगा 10 इंच। तो देखिए इस तरह से हम यहाँ पर जो है 10 पर निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच जो है हम मार्जिन का ऐड कर देंगे। अगर आप लोगों को और ढीली kurti चाहिए तो आप उसके अकॉर्डिंग निशान लगा सकते हैं। अब जो हमारी वेस्ट लाइन है उसको भी हम चार से डिवाइड करते हैं। तो मेरी वेस्ट लाइन है बत्तीस, तो बत्तीस को चार से करेंगे तो आएगा आठ, आठ पर निशान लगाकर डेढ़ इंच मार्जिन का ऐड करेंगे। अब जो हमारी हिप है वो भी यहाँ पर जो है फोर्टी यानी कि चालीस है, तो चालीस को जो है हमने चार से डिवाइड करना है, तो वो भी हमारी दस आएगी, डेढ़ इंच मार्जिन का। यहाँ पर आपने एक बात याद रखनी है, चेस्ट, वेस्ट और हिप को हम हमेशा जो है चार से डिवाइड करते हैं और जो हमारा बॉटम होता है उसको हम दो से डिवाइड करते हैं। तो जो हमारा बॉटम है यहाँ पर वो है इक्कीस इंच, तो इक्कीस को दो से करेंगे तो आएगा साढ़े दस इंच और डेढ़ इंच अगेन मार्जिन का। ठीक है जी। अब हमने फिटिंग वाले निशान को फिटिंग वाले निशान से मिलाना है और मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से। गाइज अगर आप लोगों को अभी भी समझ नहीं आया है सूट का सारा नाप वाप लेना, तो मैंने इसके रिगार्डिंग जो है अपनी क्लासेस में सारी वीडियोस बना रखी हैं, कैसे नाप लेते हैं, कैसे सिलते हैं, कैसे कटिंग करते हैं, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना। तो देखिए सारे निशानों को हमने इस तरह से ऐसे मिला देना है और अब जो है हम यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो देखिए उसके लिए हमने फ्रंट साइड के लिए हाफ इंच ऐसे अंदर की साइड निशान लगाना है और अब इस निशान को जो है हम ऐसे तिरछा कर कर ऐसे मिला देंगे। और अब ये अंदर वाले निशान के अकॉर्डिंग जो है हम आर्मोल की यहाँ पर शेप देंगे, ये देखिए इस तरह से। तो जी ये हमारे फ्रंट साइड का आर्मोल हो गया। बैक साइड के लिए हाफ इंच आगे बढ़ाकर हमने ऐसे निशान लगाना है और अब इस निशान के अकॉर्डिंग हम इस तरह से ऐसे जो है शेप दे देंगे। तो जी ये जो है हमारे बैक साइड का आर्मोल हो जाएगा। नेक के लिए हमने जो है छः इंच का चाहिए, तो ये डबल फोल्ड है तो हम तीन पर निशान लगाएंगे और हाफ इंच जो हमारी कंधी होती है वो हल्की सी झुकी होती है, तो उसके लिए निशान लगाकर इसको हमने इस तरह से ऐसे नेक से मिला देना है तिरछा। तो जी ये हमारी जो है कंधी का निशान लग जाएगा।
तो जी सारे निशान लग चुके हैं। अब हमने इसको cutting करना है और जब आप एक साथ सूट कट करते हैं ना तो ध्यान रखिएगा कि जो बैक साइड वाला जो आर्मोल होता है उसको पहले कट करना, फ्रंट साइड वाला मत कट कर देना, वरना दोनों जो है आपके फ्रंट साइड कट जाएंगे। तो जी अब निशान के अकॉर्डिंग हमने इसको कट कर दिया है। अब जो भी हमारी ये वेस्ट लाइन, हिप लाइन और बॉटम थी वहाँ पर हम इस तरह से ऐसे कट लगाएंगे। ये, ये कट बहुत ज़रूरी होते हैं, stitching के वक्त बहुत काम आते हैं, तो आपने ये कट्स ज़रूर लगाने हैं। तो देखिए हमने ये कट्स लगा दिए हैं। अब हमने फ्रंट और बैक को इस तरह से ऐसे अलग कर देना है। ये जो अंदर वाला हमारा जो है ये हमारा बैक साइड है, इसको हमने जो है बी लिख देना है इस पर, ताकि हमें फ्रंट और बैक में कंफ्यूजन ना हो। ये हमारा बैक साइड हो गया, ठीक है जी। तो इसको हम अलग कर देंगे और ये हो गया हमारा फ्रंट साइड। तो इसको हम अगेन इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इस पर हम एफ लिख देंगे ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। और अब जो हमारा ये फ्रंट साइड का आर्मोल वाला निशान था ना, इसको हमने कट कर देना है। ये देखिए इस तरह से। तो जी ये हमारा फ्रंट साइड भी कट हो चुका है। अब हम इसका आर्मोल नापेंगे। तो देखिए आर्मोल के लिए हमने अपनी इंची टेप को ऐसे रखना है और घुमाते हुए इसको जो है नापना है। तो ये करीबन हमारा नौ इंच आ रहा है, ठीक है जी। अब हमने स्लीव्स कट करनी है। तो स्लीव्स के लिए हमने क्या करना है, अपने फैब्रिक को हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे एंड then इसको हम जो है फोर्थ फोल्ड कर देंगे, क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं। तो देखिए फोर्थ फोल्ड कर कर हम इसको ऐसे अच्छे से बिछा देंगे। अब जो मेरी स्लीव्स की लेंथ है वो मुझे चाहिए करीबन यहाँ पर जो है लगभग सत्रह इंच, लेकिन ये हमारा करीबन अट्ठारह इंच आ रहा है, तो बाकी का हमारा मार्जिन में चला जाएगा। तो देखिए दोनों तरफ से जो है मैं इस तरह से ऐसे इसको स्ट्रेट कर दूंगी और इस तरह से जो है मैं इसको कट कर दूंगी। ये देखिए मैंने इसको ऐसे कट कर दिया है। और अब जिस साइड से हमारी स्लीव्स ओपन रहती है वहाँ से हम तीन इंच डाउन रखते हैं। तो देखिए तीन इंच हमने इस तरह से ऐसे निशान लगाना है और बाकी को इस तरह से ऐसे हमने तिरछा जो है
इस तरह से ऐसे लाइन खींच देनी है, ये देखिए, इस तरह से। अब ये हमारा 18 इंच है तो हम इसका हाफ़ करेंगे 9 इंच पर आ रहा है तो 9 इंच पर हमने ऐसे एक लाइन खींच देनी है। ये हमारी ना अम्ब्रेला स्लीव्स कट रही, कट हो रही है। और अब जो हमारी स्लीव्स का फिटिंग है वो है छः इंच तो देखिए छः इंच पर मैं ऐसे बीच वाले निशान पर ऐसे निशान लगाऊँगी। और जो हमारा आर्मोल था वो आया था नौ इंच तो देखिए नौ इंच पर हमने ऐसे निशान लगाना है और डेढ़ इंच यहाँ पर जो है मैं मार्जिन का रख रही हूँ, ठीक है। और यहाँ से भी जो है हम डेढ़ इंच यहाँ पर मार्जिन का रखेंगे। अब हमने फिटिंग वाले निशान को फिटिंग वाले निशान से इस तरह से ऐसे मिलाना है और मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से। अब जो नीचे से ये जो है अम्ब्रेला बेल्ट टाइप बनेगा तो देखिए इसको हमने बिल्कुल किनारी पर ऐसे रखना है, नीचे से जो है हम मार्जिन इसका कम कर देंगे और stitching का मार्जिन भी हम इस तरह से ऐसे इसको कम कर देंगे क्योंकि हमारा जितना अच्छा घेरा आएगा उतना ठीक रहेगा। और देखिए यहाँ से ना एकदम हमने एकदम नोक नहीं बनानी है, ऐसे गोलाई दे देनी है। अब ऊपर से करीबन हाफ इंच पर जो है निशान लगाना है हमने इस तरह से ऐसे गोलाई का। और अब अपने फैब्रिक को बिल्कुल अच्छे से ठीक करते हुए, क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आपके फैब्रिक एक जैसे हों। तो देखिए अब इस तरह से जो है हमने इसकी कटिंग कर देनी है। ये देखिए जिस तरह से आपने निशान लगाए हैं सेम आपने उसी तरह से ऐसे इसको जो है कट कर देना है। तो जी ये जो है हमारी अम्ब्रेला स्लीव्स कट हो गई है। अब जो है हम इसका फ्रंट साइड कट करेंगे, ठीक है जी। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से अब ये नीचे से हल्का सा फैब्रिक निकल रहा है तो इसको भी मैं कट कर कर बिल्कुल एक जैसा कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से, और बिल्कुल अच्छे से आपने जो है इसको बिल्कुल एक जैसा कर देना है। यहाँ पर हम एक सेंटर का कट लगाएंगे और अब इसको ऐसे घुमाते हुए जो हमारा आर्मोल है, जो फ्रंट साइड है, उसमें गहराई रहती है, तो देखिए दो फैब्रिक पकड़कर हम इस तरह से ऐसे उसकी गहराई कट करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने उसको ऐसे कट कर देना है। तो जी ये जो है हमारी स्लीव्स कट हो गई हैं, ठीक है जी। अब हम इनकी जो है stitching स्टार्ट करते हैं। ये हमारा फ्रंट है, तो जो इसका बॉटम है यहाँ पर मैंने लेस अटैच करनी है। ये देखिए जो ये हमारी लेस थी ना, इसको हमने यहाँ पर अटैच करना है इस तरह से। और जो हमारा नीचे का बॉटम है स्लीव्स का, उस पर भी जो है हम इस लेस को सबसे पहले अटैच करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यही काम कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारी स्लीव्स का बॉटम है, तो सबसे पहले जो है हमने इसको इस तरह से ऐसे सिंगल फोल्ड करना है, क्योंकि यहाँ पर ना मैं अंडरग्राउंड तरीके से लेस लगा रही हूँ ताकि पीछे हमारे काम में बहुत अच्छी फिनिशिंग आए और हमें कोई भी जो है ओवरलॉक वगैरह की ज़रूरत ना पड़े। तो देखिए इस तरह से पहले सिंगल मैं इसको इस तरह से ऐसे सिल दूँगी। अब जो हमारी आ, क्या कहते हैं हम, जो हमारी लेस है ना, उसको हमने रखना है उल्टा। तो देखिए उल्टी तरफ से हम इसको इस तरह से ऐसे रखेंगे और इसको हमने इस तरह से ऐसे मोड़ देना है लेस के ऊपर। तो एक ही सिलाई में जो है हमारी लेस भी लग जाएगी और पीछे से हमारे काम में फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आ जाएगी। आप चाहें तो अलग से पट्टी लगाकर भी इस तरह से ऐसे इसको फोल्ड कर सकते हैं, अगर आप चौड़ी पट्टी लगाना चाहते हैं तो। लेकिन मैंने कुछ भी ऐसा नहीं किया है, पीछे बस मैं इस पर हल्की सी तुरपाई कर दूंगी तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए पूरी को मैंने इस तरह से ऐसे सिल दिया है, एक्स्ट्रा लेस को हम कट कर देंगे।
ये देखिए इस तरह से। और अब इसको हम पीछे की साइड ऐसे पलट देंगे और सेंटर में जो है आप आप एक सिलाई लगा दीजिए ताकि बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए और फिनिशिंग बहुत अच्छी आए। आप चाहें तो नहीं भी लगाएँगे सिलाई तो भी बहुत अच्छा रहेगा। पीछे बस इस पर ऐसे आयरन करके और पीछे से आप तुरपाई कर दीजिए तो भी बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। लेकिन मैं एक सिलाई लगा ही देती हूँ यहाँ पर ताकि ये बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए। तो अब आप लोग देख सकते हैं कि बैक साइड से भी ये कितने अच्छे से जो है बैठा हुआ है, सिर्फ हमने यहाँ पर तुरपाई करनी है इसको। नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन कर देंगे तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। अब इसी तरह से हम इसका बॉटम भी तैयार कर लेंगे, स्लीव्स तो हमारी तैयार है ही। अब ना मैंने यहाँ पर इसका नेक भी बना लिया है, क्योंकि नेक बनाने में काफ़ी टाइम लगेगा। V placket बनाया है तो इसका ट्यूटोरियल मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ गाइज, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। तो देखिए मैंने इस पर जो है पूरे में नेक बना लिया है, बॉटम पर जो है लेस लगा ली है, स्लीव्स पर लेस लगा ली है और जो हमारा बैक साइड होता है उसका नेक बना लिया है। उसका नेक मैंने ऐसे राउंड बनाया है। अब इसको जो है मैं इस तरह से ऐसे उल्टा रखूँगी इसके ऊपर, ये देखिए इस तरह से, और जो इसकी कंधियाँ हैं उसको हम जोड़ेंगे। तो चलिए मैं कंधियाँ जोड़ना आपको लोगों को बताती हूँ किस तरह से जोड़ना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने दोनों कंधियों को ऐसे पकड़ना है और सिंपली जो है हम सिलाई लगाकर इनको ऐसे जोड़ देंगे। शुरुआत में पक्का करना है एंड then and करेंगे आप, तब आपने पक्का करना है। तो देखिए दोनों तरफ से मैंने इसी तरह से ऐसे कंधियाँ जोड़ ली हैं। अब ये खुलकर कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए अब जो है हम जो ये हमारे आर्मोल है यहाँ पर हम स्लीव्स अटैच करेंगे। तो देखिए स्लीव्स मैं नाप ले रही हूँ कि फ्रंट साइड की कौन सी है, गहराई से गहराई वाली, और इस तरह से जो हमने सेंटर का निशान लगाया था ना उसको कंधी के पास रखकर हमने इस तरह से ऐसे बीच से सिलाई करना शुरू करना है। बीच से सिलाई करने से क्या होता है, यहाँ पर ना ओरेब ओरेब फैब्रिक होता है, तिरछा होता है, तो कभी-कभी ना ये बढ़ जाता है। तो बढ़ेगा घटेगा तो दोनों तरफ एक जैसा होगा, तो आपकी स्लीव की जो है शेप ख़राब नहीं होगी। तो इसलिए हमेशा जो है आप अपनी सेंटर से स्लीव्स लगाएंगे तो आपका हमेशा परफेक्ट बैठेगा। तो इसलिए मैं हमेशा जो है सेंटर से स्लीव्स लगाती हूँ। तो देखिए इस तरह से जो है एक साइड हमने इसको ऐसे अटैच कर दिया है। अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे और आधी साइड भी अगेन इसी तरह से ऐसे इसको सिलते जाएंगे। तो जी अब इस साइड से भी हमने इसको ऐसे ही जो है सिल देना है, खींचना नहीं है आपने, दोनों फैब्रिक को अच्छे से मिलाते जाना है। और अगर थोड़ा छोटा बड़ा होता है तो आप उसको फिर बाद में जो है कट कर कर आराम से जो है निकाल सकते हैं। तो देखिए दोनों को इस तरह से ऐसे करते हुए हम इसकी पूरी stitching कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो जी stitching हमारी हो गई है, ये देख सकते हैं आप लोग, स्लीव्स हमने जोड़ दी है। अब हमने क्या करना है, दोनों साइड की स्लीव्स को हमने, मतलब इस साइड की स्लीव्स को भी मैं इसी तरह से ऐसे ही जोड़ दूंगी। तो जी हमने दोनों साइड की स्लीव्स जोड़ दी हैं, देख सकते हैं आप लोग। अब जो है हम इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो हमारा ऑलरेडी निशान लगा हुआ है फिटिंग का, उसी पर जो है हमने इसको स्टिच करना है। तो देखिए दोनों को इस तरह से ऐसे मिलाएंगे, शुरुआत में सबसे पहले पक्का करेंगे और जो है हम इस तरह से ऐसे फिटिंग की सिलाई लगाते जाएँगे। शुरू में हमने स्लीव्स का मार्जिन कम कर दिया था, बट एंड करते करते हमने डेढ़ इंच ही मार्जिन रखना है जितना हमने रखा था। तो देखिए अब इस तरह से जो है हम अपनी पूरे जो हमने निशान लगाए थे फिटिंग के, उस पर ऐसे स्टिच लगाते हुए हमने जो हमारी हिप लाइन आएगी ना, वहाँ पर हमने जो है इसको पक्का कर कर तोड़ मतलब ख़त्म कर देना है, क्योंकि बाकी जो है हमारी स्लिट ओपन होगी। तो देखिए पक्का कर कर हम इसको ऐसे कट कर देंगे। और एक साइड हमने जो है लगा ली है सिलाई, अब दूसरी साइड भी हम जो है फिटिंग की इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगाकर जो है आपको मैं दिखाती हूँ, ठीक है जी। तो देखिए दोनों साइड जो है हमने सिलाई लगा ली है और नीचे से हमने बैक साइड का बॉटम भी सिंपल था हमारा जो हमने फोल्ड कर लिया है। अब जो है हम इसकी जो हमारी साइड की स्लिट्स होती हैं ना, उनको बनाएंगे। गाइज मैंने साइड स्लिट का जो है एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। इसमें भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो देखिए इस तरह से हमने उल्टा कर अपनी स्लिट को रखना है और डेढ़ इंच हमने मार्जिन छोड़ा था, तो हम देखिए डेढ़ डेढ़ इंच पर ऐसे पूरी जो हमारे चाक होते हैं, जो हमारी स्लिट होती है, उस पर दूरी दूरी पर ऐसे डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगा लेंगे। निशान लगाकर जो है फोल्ड करने से क्या होता है, अगर आप तिरछे कपड़े में भी कर रहे हैं तो आपका बिल्कुल एक जैसा बैठता है, कोई झोल झाल नहीं आती है। अब इसको निशान तक ऐसे फोल्ड करेंगे एंड then इसको हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे। और आपकी इस मशीन की जो सबसे बड़ी सिलाई है ना, वो आपने लगानी है, क्योंकि बाद में यहाँ पर हमारी हैंड स्टिच यानी कि तुरपाई होगी, तो ये वाली सिलाई हम इसको ऐसे खोल देंगे। तो देखिए अब निशान के अकॉर्डिंग ही बिल्कुल मैं जो है इसको फोल्ड कर रही हूँ। ये देखिए पहले सिंगल फोल्ड एंड then इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड, बिल्कुल एक जैसा, कोई झोल झाल कोई तिरछा आड़ा नहीं भागेगा आपका अगर आप इस तरह से जो है स्लिट को फोल्ड करेंगे तो। तो देखिए अब इसी तरह से जो है पूरा ये देखिए यहाँ पे फिनिश होता है, यहाँ पर भी हम इसको इसी तरह से ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब जहाँ पर ये हमारी स्लिट ख़त्म होती है वहीं पर हमने इसको ऐसे रोकना है, हल्का सा ऊपर कर कर और इस तरह से ऐसे घुमा देना है सुई को नीचे कर कर, और अब दूसरी स्लिट हमारी जो है शुरू हो जाएगी। तो देखिए इसको भी हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इस तरह से ऐसे रखते हुए हम इस पर ऐसे सिलाई लगा लेंगे। और अब अगेन इसको जो है हम इस साइड ऐसे घुमा लेंगे और सेम वही प्रोसेस आपने करना है, जो आपके निशान लगे हुए हैं उसके अकॉर्डिंग आपने इस तरह से ऐसे जो है इसको फोल्ड करते जाना है। यकीन मानिए आप इस तरह से करेंगे ना, एक बार में आपकी स्लिट इतनी अच्छी जो है फोल्ड होगी, बहुत अच्छी। तो देखिए अब इसी तरह से जो है हम इसको पूरा नीचे तक जो है फोल्ड कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर भी मैं जो है डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगा दूंगी और इस निशान के अकॉर्डिंग ही जो है मैं इसको ऐसे फोल्ड करूँगी। ये देखिए इस तरह से। और ये जो है हमारी एक साइड की जो है स्लिट जो है फोल्ड हो चुकी है। मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि कितनी फिनिशिंग के साथ हुई है। अब दोनों साइड में सेम ऐसे ही कर लूँगी, फिर फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको और इसे पहन कर भी दिखाऊंगी।
तो देखिए इस तरह से जो है हमारी स्लिट हुई है, कुछ आयरन करके बहुत अच्छी बैठेगी। अब दूसरी साइड की भी मैं इसी तरह से लगा लेती हूँ। तो गाइज़ देख सकते हैं आप लोग कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारी kurti बनकर तैयार हुई है। और इसके बैक साइड में ना कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको जो है ओवरलॉक करानी पड़े। नेक भी मैंने जो बताया है बिल्कुल अंडरग्राउंड तरीके से बताया है, लिंक आप लोग चेक कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में। स्लीव्स भी बहुत अच्छी बैठी हैं। अब इसको मैं जो है आप लोगों को पहनकर दिखाती हूँ कि ये किस तरह से जो है मुझे दिख रहा है।
तो गाइज़ यही था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और follow me on Instagram, my Insta ID is Neha fashionholic dot zero nine. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।